पूर्व वर्ल्ड नंबर एक ट्रैप शूटर और चार बार के ओलम्पियन मानवजीत सिंह संधू को 2020 टोक्यो ओलंपिक से भारतीय निशानेबाजी टीम से अच्छे परिणाम की उम्मीदें हैं। मनु भाकर, सौरभ चौधरी, Apurvi Chandela और दूसरे भी लगातार अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। इन युवा शूटरों से संधू को चार पाँच पदक हासिल करने की उम्मीद है।
कि एक अच्छी
Amazing amazing performance Indian shooting का तो अ, मतलब आई थिंक सबसे हाईएस्ट फेज है अब तक इस किस किस्म के मतलब World Cup final is a very prestigious event coming back with three golds is amazing.
तो किस तरह फ्यूचर देखते हैं आप इंडियन शूटिंग का आने
फ्यूचर बहुत अच्छा है। आई होप दैट अभी सात आठ महीने रह गए हैं ओलंपिक्स तक।
जी।
आई जस्ट होप के ये म, अपना फॉर्म मेंटेन कर पाएँ। अगर ऐसा चलता रहा तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं हम चार पाँच मेडल लेके आ जाएं।
शूटिंग के अपने जुनून के बारे में बात करते हुए संधू ने कहा।
देखिए, as long as I feel like competing I will compete. और अभी तक तो वो एक जुनून है, एक अ, मन कर रहा है, so I will continue to try to do my best for India.